Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज फिर से हम करने वाले हैं सामाजिक अध्ययन की शिक्षण विधियों से संबंधित कुछ क्वेश्चन, जिसमें आज के प्रश्न जो है वो पृच्छा, पूछमान प्रतिमान, समालोचनात्मक चिंतन, अभिक्रमित अनुदेशन और कुछ शिक्षण विधियाँ जो आपके एग्जाम में आ चुकी हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन हम करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। परिवीक्षित अध्ययन विधि को अन्य नामों से पुकारते हैं। निर्देशित अध्ययन विधि, निरीक्षित अध्ययन विधि, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो यहाँ पर सही आंसर जो है उपरोक्त दोनों, निर्देशित अध्ययन विधि या निरीक्षित अध्ययन विधि कहें या परिवीक्षित अध्ययन विधि कहें, ठीक है। तो इन ये तीनों ही नाम जो हैं वो आपको याद रखने हैं। इसके अलावा ये क्या होती है परिवीक्षित अध्ययन विधि, थोड़ा सा इस पे बात कर लेते हैं कि इस विधि में जो व्यक्तिगत विभिन्नताएँ होती हैं उनके अनुरूप टीचर के निर्देशन में स्वाध्याय करना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। इसके अलावा जो टीचर है वो क्या करता है, केवल मार्गदर्शन, पथ प्रदर्शक होता है। वह कार्यों का निर्धारण इस प्रकार करता है कि विषय वस्तु जो है वह बच्चे जो है खुद समझ सकें, ठीक है। इसकी विशेषताएँ होती हैं कि इसमें छात्र या विद्यार्थी जो होते हैं वो सक्रिय रहते हैं, खुद कार्य करते हैं, छात्र अपने मानसिक स्तर पर क्षमता के अनुरूप कार्य करते हैं। ज्यादातर विषयों में इसका प्रयोग जो है वो किया जा सकता है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी विधि जो है वह मानी जाती है। अगला है क्वेश्चन टू, सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्नलिखित में से कौन सी विधि की सहायता लेनी चाहिए? ब्रेनस्टॉर्मिंग की, व्याख्यान विधि की, दृश्य श्रव्य सामग्री की या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा जो फोकस करना है किस पे, सृजनशीलता के पोषण के लिए। तो क्रिएटिविटी जो है वो है उसका विकास कैसे हो सकता है, तो टीचर कौन सी विधि का यूज में लेगा, कौन सी विधि का प्रयोग करेगा। तो क्या रहने वाला है यहाँ पर आंसर? बिल्कुल आंसर जो है वो रहेगा ब्रेन स्टॉर्मिंग, ठीक है। व्याख्यान विधि की बात हमने लास्ट वीडियो में कर ली थी, लेक्चर मेथड, दृश्य श्रव्य ये सामग्रियाँ होती हैं और ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या है, ये एक टीचिंग मेथड है। इसमें क्या होता है, इसमें किसी विषय वस्तु को सीखने या किसी समस्या को सुलझाने के लिए अकेले बैठकर सीखने से समूह में रहकर सोचने का प्रभाव बहुत अधिक होता है। तो ये ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है, यानी मस्तिष्क में तूफान उत्पन्न करने वाली विधि, जिससे कि किसी भी विषय पर चिंतन कर उसे मौलिकता प्रदान की जाती है, सृजनशीलता प्रदान की जाती है, ठीक है।
इस विधि के द्वारा छात्र जो होते हैं सामूहिक रूप से सोचते हैं, व्यक्तिगत रूप से नहीं सोचते हैं, ठीक है। तो जो बच्चा जो है वो अकेले बैठकर कुछ भी चिंतन करता है तो वह इतना अच्छा नहीं माना जाता है जितना कि वह सामूहिक रूप से सोचे। तो यह विधि जो है वो बहुत अच्छी विधि मानी जाती है। इससे छात्रों में जो अपसारी चिंतन है उसका विकास होता है। और अपसारी चिंतन क्या होता है हमें पता है, जब हम विभिन्न दिशाओं में जाकर सोचते हैं उसे अभिसारी चिंतन कहते हैं। इसमें ऐसी जो कंडीशन होती है इनका निर्माण होता है जिसमें छात्रों को स्वतंत्र चिंतन करने के भरपूर अवसर मिलते हैं, ठीक है, ब्रेनस्टॉर्मिंग में। शब्द विचार मंथन सबसे पहले इनके द्वारा प्रस्तुत किया गया। किनके द्वारा प्रस्तुत किया गया? ऑसबर्न के द्वारा, जॉनसन के द्वारा, कोल्डवेल कुक के द्वारा या ब्रूनर के द्वारा। तो किसके द्वारा विचार मंथन सबसे पहले प्रस्तुत किया गया? तो सोचिए क्या होगा इसका सही उत्तर। तो चलिए इसका आंसर क्या रहने वाला है? ऑसबर्न, ठीक है। तो विचार मंथन जो हमने अभी मस्तिष्क उद्वेलन की बात की थी तो वही है यह विचार मंथन, ठीक है, उसे हम विचार मंथन भी कह सकते हैं। इसके जो प्रवर्तक हैं मस्तिष्क उद्वेलन के, ब्रेन स्टॉर्मिंग के, ठीक है, या विचार मंथन के, तो इसके प्रवर्तक जो हैं वो कौन है? एलेक्स एम ऑसबर्न, ठीक है, याद रखिएगा। अभिक्रमित अनुदेशन विधि के जन्मदाता हैं। तो कोई भी टीचिंग मेथड हो आपका किसी भी सब्जेक्ट का, वहाँ पर ये सारी विधियाँ जो है वो आपके काम आएँगी। सभी जो है वह आपको याद ही करनी पड़ेगी, चाहे कोई भी सब्जेक्ट आपका रहा हो। तो अभिक्रमित अनुदेशन विधि के जन्मदाता कौन है? Armstrong, Kilpatrick, B F Skinner या बर्नार्ड। तो कौन है अभिक्रमित अनुदेशन विधि के जन्मदाता? तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल आंसर जो है वो सही लगा रहे हो आप लोग कि बी एफ स्किनर जो है वह अभिक्रमित अनुदेशन विधि के जन्मदाता है, ठीक है। और अभिक्रमित अनुदेशन जो है इस विधि के दो प्रकार हैं जो आपको पता होंगे, एक है रेखीय और शाखीय, याद होंगे आपको बहुत अच्छे से, रेखीय और शाखीय। और अभिक्रमित अनुदेशन विधि के जन्मदाता जो है वो बी एफ स्किनर को ही माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मस्तिष्क उद्वेलन विधि, वही ब्रेन स्टॉर्मिंग, इसकी विशेषता होती है। तो मैंने आपको विशेषताएँ जो है वो अभी बताई कि यह बालकों की तर्क और निर्णय शक्ति बढ़ाती है, उद्देश्यों का वर्गीकरण करती है, जिज्ञासा को की बाधित करती है, जिज्ञासा को बाधित करती है, उदाहरण प्रस्तुत करती है। तो मस्तिष्क उद्वेलन विधि की विशेषता क्या होती है? तो फटाफट से इसका आंसर लगाइए। अभी अभी मैंने इसके बारे में बहुत अच्छे से आपको बताया था। लास्ट में मैं सभी के देखती हूँ कि किसी के पंद्रह में से चौदह, किसी के पंद्रह में से पंद्रह, पंद्रह में से तेरह, जो रेगुलर स्टूडेंट हैं तो वो तो बहुत अच्छे से ही रिस्पॉन्स देते हैं। तो रेगुलर करोगे तो आपका ही फायदा होगा इससे। तो इसका आंसर जो रहेगा ये रहेगा कि विशेषता मुख्य क्या है, इससे तर्क और निर्णय शक्ति जो है वो बढ़ती है।
नाटक का संबंध किस ज्ञानेंद्रिय से है? मुँह से, कान से, कान व आँख से या आँख से? नाटक का संबंध किस ज्ञानेंद्रिय से है? तो ये क्वेश्चन जो है वो आपकी शिक्षण विधियों से संबंधित है और शिक्षण विधियों के अंतर्गत किससे संबंधित है यह? शिक्षण सहायक सामग्री से। तो यहाँ पर नाटक जो है उसका संबंध मुँह से भी है, ठीक है, कान से भी है, आँख से भी है। तो अब देखिए ये सारा ही आंसर जो है वो सही लग रहा है, लेकिन फिर भी हमें तो एक ही आंसर चूज करना है। तो यहाँ आंसर आएगा कान व आँख से, ठीक है। कानों से नाटक सुना जाता है और आँखों से देखा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, रेखीय अभिक्रमित अनुदेशन के निम्नलिखित पद में कौन सा पद निश्चित रूप से पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु से संबंधित है? शिक्षण पद, प्रस्तावना पद, परीक्षण पद या अभ्यास पद। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? शिक्षण पद, ठीक है। शिक्षण पद के अंतर्गत जो है वो पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु जो है वह आएगी। तो वही मैंने आपको बताया कि अभिक्रमित अनुदेशन जो है वो दो प्रकार के होते हैं। अभिक्रमित अनुदेशन जो है वो क्या होता है? देखो इसमें ये एक ऐसा सिद्धांत है जिसमें छोटे-छोटे अंश जो होते हैं उसमें बांटा जाता है पाठ्य सामग्री को, ठीक है। उसके बाद जैसे-जैसे बच्चा जो है वो पाठ्य सामग्री को प्रयोग करता जाता है वैसे वैसे ही वह स्व अध्याय से आगे बढ़ता जाता है, उसे पृष्ठ पोषण मिलता जाता है, क्वेश्चन के जैसे ही आंसर दे, देता जाता है, ठीक है। तो यहाँ स्वगति से सीखने का सिद्धांत, तत्काल पृष्ठ पोषण का सिद्धांत, सक्रिय सहभागिता का सिद्धांत, ये सभी जो है इस अभिक्रमित अनुदेशन से संबंधित है। तो इन शॉर्ट में मैंने आपको थोड़ा बता दिया है। और वहीं अभिक्रमित अनुदेशन दो टाइप के हैं, रेखीय अभिक्रमित और शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन। रेखीय जो है जिसके प्रतिपादक बी एफ स्किनर ये थे, ठीक है। और वहीं पर हम दूसरे की बात करें तो शाखीय जो अभिक्रमित अनुदेशन है उसके हैं नॉर्मन ए क्राउथर। तो इस चीज को आप याद रखिएगा। जिस शिक्षण सूत्र से स्थानीय ज्ञान से संबंधित कर विश्व या राष्ट्र के ज्ञान को दिया जाता है वह है स्थूल से सूक्ष्म की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, संपूर्ण से अंश की ओर या अनिश्चित से निश्चित की ओर। तो ये सभी शिक्षण सूत्र हैं। तो इनमें से पूछा है स्थानीय ज्ञान से संबंधित कर विश्व या राष्ट्र के ज्ञान को, ठीक है। पहले तो केवल दे रहे हैं स्थानीय ज्ञान, उसके बाद में दे रहे हैं विश्व या राष्ट्र के ज्ञान को, तो वह कौन सी होगी? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा कि पहले हम स्थानीय जो भी नॉलेज है उसको जानते हैं, उसके बाद हम विश्व या राष्ट्र के ज्ञान को दे रहे हैं, ज्ञात से अज्ञात की ओर जा रहे हैं।
शिक्षण विधि की आवश्यकता है, क्यों है? ज्ञान देने हेतु, अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन, शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु या उपरोक्त सभी। तो शिक्षण विधि की आवश्यकता जो है वह है क्यों है? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा कि शिक्षण विधि का की आवश्यकता जो है वो शिक्षण के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु की जाती है। सामाजिक अध्ययन की शिक्षण पद्धति से अभिप्राय है अध्यापक द्वारा दिया गया भाषण, अध्यापक द्वारा पाठ्य पुस्तक का प्रयोग, अध्यापक का व्यक्तिगत तरीका या शिक्षण मार्गदर्शन। सामाजिक अध्ययन की शिक्षण पद्धति से क्या अभिप्राय है? यहाँ रहेगा कि शिक्षण पद्धति जो है वह अध्यापक का व्यक्तिगत तरीका है, ठीक है। अब कुछ शब्द ऐसे होते हैं जैसे teaching method, teaching technique, teaching strategy, teaching tactics, ठीक है। तो ये क्या होते हैं? देखिए सबसे पहले जो है सबसे बड़ा जो रोल होता है वो होता है शिक्षण पद्धति का, जिसे हम टीचिंग मेथड कहते हैं, ठीक है। और उससे अगर हम नीचे की तरफ आए तो उसके अंदर हम यूज करते हैं बहुत सारी टीचिंग टेक्निक यानी शिक्षण प्रविधि। और उसके भी नीचे अगर आए हम तो क्या करते हैं, उन टीचिंग टेक्निक को यूज करते हुए विभिन्न प्रकार की टीचिंग स्ट्रेटेजी यूज करते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं सीक्वेंस में होती हैं, आप याद रखिएगा। टीचिंग मेथड के अंतर्गत टीचिंग टेक्निक, टीचिंग टेक्निक के अंतर्गत टीचिंग स्ट्रेटेजी। हिंदी में बोले तो शिक्षण पद्धति के अंदर शिक्षण प्रविधि आएगी और शिक्षण प्रविधि के लिए हम बहुत सारी शिक्षण रणनीति यूज करते हैं। सामाजिक अध्ययन शिक्षक के प्रमुख कार्य है। क्या है कार्य? समाज विज्ञान, तत्कालीन समस्याओं व घटनाओं का ज्ञान, पाठ्यक्रम निर्माण में सहयोग, व्याख्याता या उपरोक्त सभी। तो देखिए बार बार इन क्वेश्चन को रिवाइज करिएगा क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएँगे, ऑप्शन बदल जाएँगे, ठीक है, चीजें वही रहती हैं। तो सामाजिक अध्ययन शिक्षक का मुख्य कार्य क्या है? समाज विज्ञान, तत्कालीन समस्याओं, घटनाओं का ज्ञान, पाठ्यक्रम निर्माण में सहयोग, व्याख्याता। तो यहाँ पर आंसर रहेगा ये सभी जो हैं वो सामाजिक अध्ययन शिक्षक के प्रमुख कार्य होते हैं। निम्न में से कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण की नहीं है? अच्छा शिक्षण क्रिया आधारित होता है, अच्छा शिक्षण लोकतांत्रिक होता है, अच्छा शिक्षण मूल्य आधारित नहीं होता, अच्छा शिक्षण सुव्यवस्थित निश्चित उद्देश्य युक्त होता है। तो अच्छे शिक्षण की विशेषता कौन सी नहीं है? अच्छा शिक्षण क्रिया आधारित होता है, अच्छा शिक्षण लोकतांत्रिक होता है, अच्छा शिक्षण मूल्य आधारित नहीं होता है, अच्छा शिक्षण सुव्यवस्थित निश्चित उद्देश्य युक्त होता है। तो बिल्कुल आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी कि यह अच्छा शिक्षण जो है वो मूल्य आधारित होता है। तो यह नहीं पूछा है तो यह आंसर जो है वह राइट होगा।
निम्न में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है? शिक्षण में सुधार किया जा सकता है, शिक्षण औपचारिक एवं अनौपचारिक है, शिक्षण विज्ञान के साथ साथ कला भी है, या शिक्षण अनुदेशन है। तो यहाँ पर भी नहीं पूछा है कि इसमें से कौन सा गलत कथन है। क्या शिक्षण में सुधार किया जा सकता है? बिल्कुल, इतनी सारी विधियाँ होती हैं, यदि एक विधि सफल नहीं है तो दूसरी विधि यूज कर सकते हैं, तो शिक्षण में सुधार संभव है। शिक्षण औपचारिक या अनौपचारिक है? बिल्कुल है। औपचारिक यानी कि जो स्कूल्स में, कॉलेज में पढ़ाई जाती है औपचारिक तौर पर, अनौपचारिक जो घर पर, ठीक है, या फिर अलग से ही स्कूल जैसा माहौल बना के और घर के मेंबर द्वारा ही पढ़ाया जाता है, तो वह अनौपचारिक हो गई। शिक्षण विज्ञान के साथ साथ कला भी है, बिल्कुल सही है, ये सभी चीजें आंसर रहेगा शिक्षण अनुदेशन है, तो यह गलत है। सामाजिक अध्ययन का शिक्षण किया जाता है माध्यमिक अध्ययन पर, माध्यमिक स्तर पर, उच्च माध्यमिक स्तर पर, स्नातक स्तर पर या उपरोक्त सभी। तो आपको पता है ना, लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, माध्यमिक स्तर पर, उच्च माध्यमिक स्तर, स्नातक स्तर पर या उपरोक्त सभी। तो सामाजिक अध्ययन का शिक्षण आप लोग कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं आप लोग rbse की बुक, तो आपको पता होगा कि यह माध्यमिक स्तर पर शिक्षण किया जाता है सामाजिक अध्ययन का। सामाजिक अध्ययन की अध्यापिका कक्षा में चुनाव की क्रमिक प्रक्रिया बता रही है, वह जिस प्रविधि का प्रयोग कर रही है वह है। तो ये क्वेश्चन जो है वो दो बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, व्याख्या विधि, कथन विधि, परिचर्चा विधि या प्रश्न पूछना। तो यहाँ हम ये जान चुके हैं, इस क्वेश्चन को हम कर भी चुके हैं कि जो सामाजिक अध्ययन की अध्यापिका कक्षा में चुनाव की क्रमिक प्रक्रिया क्या कर रही है, बता रही है, ना तो किसी से परिचर्चा कर रही है, डिस्कस नहीं कर रही, ना ही प्रश्न पूछ रही है और ना ही लेक्चर दे रही है, वो सिर्फ बता रही है, अपने कथन को कह रही है। तो ये होगा कथन प्रविधि। सामाजिक अध्ययन के शिक्षण को बल देना चाहिए विषय के संबंधित सूचना देने पर, विद्यार्थियों के सामाजिक मुद्दों के प्रति चिंतन शक्ति के विकास पर, विद्यार्थियों को परीक्षा लेने के लिए तैयार करने पर, विद्यार्थियों के भाषा विकास पर। तो देखिए, सामाजिक अध्ययन के शिक्षण को, यानी जो टीचर है वो अपने शिक्षण में किस चीज को बल देगा। तो यहाँ पर आंसर क्या रहने वाला है, फटाफट से आप ही सोचिए, फिर मैं आपको इसका सही आंसर जो है वो बताऊँगी। देखिए, कुछ ऑप्शन जो है वो बिल्कुल राइट होते हैं, लेकिन फिर भी हमें ऐसा ढूंढना होता है जो उनमें सबसे ज्यादा अपर हो, सबसे ज्यादा मुख्य हो, ठीक है, जो कि बाकी ऑप्शन को भी अपने साथ समाहित कर ले।
तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, विद्यार्थियों की सामाजिक मुद्दों के प्रति चिंतन शक्ति के विकास पर। इसी से विद्यार्थियों की भाषा का विकास भी हो जाएगा और उस विषय के संबंधित सूचना जो है वह भी प्राप्त हो जाएगी। तो ए और डी ऑप्शन जो है वह बी में समाहित हैं, लेकिन सी ऑप्शन जो है कि परीक्षा के लिए तैयार करने पर ये गलत होगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, परीक्षा प्रतिमान का प्रवर्तन किसने किया? ऑप्शन देखिए, आर्मस्ट्रॉन्ग ने, रिचर्ड सचमैन ने, जॉन ड्यूवी ने या किलपैट्रिक ने। तो यहाँ पर जो आंसर है वो क्या रहेगा? बिल्कुल जॉन ड्यूवी और किलपैट्रिक की बात हम लास्ट वीडियो में कर चुके हैं और आर्मस्ट्रॉन्ग जिन्होंने खोज भी दी, लेकिन बी ऑप्शन जो है वो सही रहेगा, प्रेक्षा प्रतिमान या जिसे पूछताछ प्रतिमान भी कहते हैं, जिसका प्रवर्तन किसने किया? रिचर्ड सचमैन ने। अब थोड़ा सा इस पे बात कर लेते हैं, प्रेक्षा प्रतिमान क्या होता है। प्रतिमान का मतलब क्या होता है? मॉडल होता है। अगर बच्चे को कोई भी चीज सिखानी हो और उसका जो आइडियल है, उसका आदर्श जो है, मॉडल जो है वो प्रस्तुत किया जाए और फिर उसके बारे में उसे बताया जाए तो वो बहुत जल्दी से उसे क्या करता है, अनुकरण करता है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन 18 देखिए, तो ये भी टॉपिक आपके Syllabus में है, समालोचनात्मक चिंतन। इसको सकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाला कारण नहीं है। सशक्त प्रेरणा, संवेग, दंड देना या रुचि। तो ये टॉपिक जो है प्रेक्षा प्रतिमान, समालोचनात्मक चिंतन, ये सभी मैंने आपको करवाए हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा। शिक्षण विधियों से संबंधित जो है वह वीडियो डले हुए हैं आपके। तो समालोचनात्मक चिंतन को सकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाला कारण नहीं है। तो बिल्कुल समालोचनात्मक चिंतन क्या होती है, सबसे पहले इस पे बात करते हैं। चिंतन के बाद भी चिंतन करना, यानी कुछ हमने सोचा और उसके अंदर भी और भी गहराई में जाकर सोचना, वही कहलाता है समालोचनात्मक चिंतन। ठीक है, और ये क्या है चिंतन, हमें पता है कि मानसिक प्रक्रिया है या शारीरिक प्रक्रिया है। चिंतन कैसी है? मानसिक प्रक्रिया है। ठीक है, इसके कारण जो मनुष्य होता है वो सभ्य प्राणी जो है वह बनता है, क्योंकि चिंतन करना केवल मनुष्य के अंतर्गत ही है। जो जानवर होते हैं, एनिमल होते हैं, वो नहीं कर सकते चिंतन। चिंतन में वस्तुओं की वास्तविक उपस्थिति जो है वो जरूरी नहीं है कि वास्तविक उपस्थिति हो, बिना उपस्थिति के भी चिंतन संभव है। ठीक है, तो एक समस्या और समाधान, इसके बीच में मध्यस्थ का काम जो चिंतन करता है, जब तक समस्या समस्या ही रहती है उसका समाधान नहीं मिल जाता, तो उसके बीच में क्या है, चिंतन जरूरी है। चिंतन की क्रिया समस्या के समाधान तक जारी रहती है, हल मिलते ही चिंतन क्रिया जो समाप्त हो जाती है। हम उसके बारे में सोच लेते हैं और फिर चिंतन समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो किसी समस्या को हल करने के लिए किया जाने वाला चिंतन चिंतन कहलाता है, और हम उसे और अधिक गहराई से यदि सोचें तो वह समालोचनात्मक चिंतन कहलाता है। तो ये बिल्कुल नेगेटिव पॉइंट नहीं है, यह एक सकारात्मक रूप है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा दंड देना जो है वह इसका कारण नहीं है।
प्रेक्षा प्रतिमान का प्रयोग प्रारंभिक रूप में किस विषय के अध्ययन हेतु किया गया था? भौतिक विज्ञान, जंतु विज्ञान, गणित या मनोविज्ञान। तो बहुत ही अच्छे से ये चीज मैंने आपको याद कराई थी कि प्रेक्षा प्रतिमान का प्रयोग जो है वह सबसे पहले किस विषय के अध्ययन हेतु किया गया था। तो यहाँ जो आंसर रहेगा वो रहेगा भौतिक विज्ञान। शिक्षण में पर्यटन विधि के संबंध में सत्य कथन है। तो सत्य कथन क्या है? पर्यटन विधि। विज्ञान के सभी प्रकरण पढ़ाए जा सकते हैं, बालक को पूर्ण ज्ञान मिलता है, पढ़ाने के बाद मूल्यांकन आवश्यक नहीं है या प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त होता है। तो यहाँ पर सत्य कथन पूछा है पर्यटन विधि। यहाँ पर देखिए विज्ञान के सभी प्रकरण पढ़ाए जा सकते हैं, भाई पर्यटन विधि से विज्ञान के तो नहीं पढ़ा पाएंगे क्योंकि विज्ञान के लिए तो प्रयोगशाला भी चाहिए होती है, और यहाँ हम कैसी बात कर रहे हैं? घूमने की, पर्यटन की। बालक को पूर्ण ज्ञान मिलता है, जरूरी नहीं है, मिल भी सकता है और नहीं भी। पढ़ाने के बाद मूल्यांकन आवश्यक नहीं है, कुछ भी पढ़ाते हैं अंत में मूल्यांकन जो है वो बहुत जरूरी होता है। तो यहाँ पर आंसर रहेगा कि पर्यटन विधि के संबंध में सत्य है कि यहाँ प्रत्यक्ष अनुभव जो है वो प्राप्त होता है। बच्चे को अगर किसी भी चीज को, जैसे कि ताजमहल के बारे में ही बताना है तो उसको ताजमहल के पास ले गए, ठीक है, वहां जाकर दिखाया उसको, तो प्रत्यक्ष अनुभव जो है वो प्राप्त करता है। किसी परिस्थिति में समस्या तब उत्पन्न होती है जब कार्य संपादन में कठिनाई का आभास है। तो यह कथन किसका है? योकम एवं सिम्पसन का, जॉन ड्यूवी का, गेट्स का या अरस्तु का। तो फटाफट से सोचिए इसका सही उत्तर। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, जिसको याद है उन्होंने तो लगा भी लिया है। तो यहाँ आंसर जो है वो देखिए योकम एवं सिम्पसन, इनका कथन है कि किसी परिस्थिति में समस्या तब उत्पन्न होती है जब कार्य संपादन में कठिनाई का आभास है। बालक के कुसमायोजित होने का कारण है, क्यों होता है कुसमायोजित? शारीरिक कारण, अनुवांशिक कारण, संवेगात्मक कारण या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? उपरोक्त सभी। शारीरिक कारण भी हो सकता है, अनुवांशिक कारण भी हो सकता है और संवेगात्मक कारण भी हो सकता है बालक के कुसमायोजित होने का। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.